So, Hello and Welcome to my channel Tech with Zubair, So, दोस्तों, वेलकम बैक टो माई चैनल और आज एक बहुत इंटरस्टिंग वीडियो पे हम बात करने वाले हैं, बहुत इंटरस्टिंग टॉपिक हैं, और बहुत से लोगों की वह कहता हैं, जिस पे आज हम बात करने वाले हैं, बेसिकली सबसे इंपॉर्टन चीज होती है एक आप मुबाइल फोन जब खरीते हैं तो उसका चार्जर और जो उसकी एक इंपॉर्डन रोल प्ले करती हैं अज की डेट में हम देख सकते हैं कि जितने भी मुबाइल फोन से अर हैं उनमे से धेरे-धेरे जो उसकी एसका एंसेरी से बहुत या कोई ओर और एडप्टर से मिल जाते हैं लेकिन जो इशू आता है सबसे बड़ा हम लोग देख सकते हैं जो आईफोन यूजर्स होते हैं अगर उनकी कोई केबिल खराब हो जाती है या एडैप्टर खराब हो जाता है तो ये आप भी जानते हैं कि एक 5 वाट का एडैप्टर 2500 रुपे का मिलता है या फास चारजर है जो कि एक 4000 रुपीज बहुत जादा 4000 रुपीज में आजकर एक स्मार्ट फोन तक आ जाता है तो एक ये बहुत जादा एक प्राइस हो जाता है तो आज इस वीडियो में मैं वही बात करने वाला हूँ क्योंकि जो एप्पिल का ओरिजिनल आपको एडैप्टर और केबिल मि जा सकते हैं और क्या वह आपके लिए वर्थ है या नहीं है किस प्राइस में वह आपको मिल सकता है या दोस्तों विदाउट एनी डिले लेट्स केट स्टार्ड़ेग तो दोस्तों सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ यहां पर एडैप्टर की कि आपको कौन सा एडैप् तो वह ऐसा कुछ नहीं कि आपको उसके लिए टाइप सी पोट चाहिए या नॉर्मल पोट चाहिए तो मैं बात की जगह आपको दिखाता ही हूँ प्रोड़क्ट कौन सा है कौन सा नहीं है तो यह मैंने और किया था Amazon से आप लोग देख सकते हैं यह मैंने Amazon से प्रोड़क् और यह मुझे अभी रिसीव हुआ तो कुस दिन पहले ही तो इसको अभी हम अन्बॉक्स कर लेते हैं और यह रहा हमारा प्रोड़क्ट आप देख सकते हैं यह पर यह पूट्रोनिक्स ब्रैंड का है पूट्रोनिक्स आगर आपको पता हूँ यह इंडियन ब्रैंड है और अभी हम इसके बादे में बात करेंगे कि इसके क्या स्पैसिफिकेशन है और यह पीछे देख सकते हैं इसके कुछ स्पैक्स और प्राइसिंग लिखी हुई है जो है 999 और अभी हम इसकी पहले चार्जर को निकाल लेते हैं और फिर इसके बारे में बात करते हैं इसके क्या specs वागे रहा है सारे तो यहां पर हमने यह charger निकाल लिया हुआ है आप लोग देख सकते हैं मैं पूर्ट की तरफ से ही आपको दिखाता हूँ आप देख सकते हैं यहां पर दो पूर्ट दिये हुए है एक type c port है और एक नॉर्मल जो हमारा usb 2.a type a port होता है है वह पूर्ट दिया गया है तो इस charger की जो सबसे ज्यादा मुझे अच्छी चीज लगी है कि आप दोनों से ही दोनों ही क्विक चार्ज को सपोर्ट करते हैं पीडी आप लोग देख सकते हैं इसमें बॉक्स में भी लिखका हुआ है टाइप सी पीडी और जो एक दूसरा दिया है वह हमारा कॉल कॉम क्विक चार्ज 3.2 है तो आप दोनों ही पोर्ट से 18 वाट के आउटपुट के साथ में अपने फोन को चार्ज कर सकते हैं जो कि एक और कोई बी इशू नहीं देखने को मिला है बहुत नार्मल चार्जिंग हुई यह बहुत ही स्पीड अप चार्जिंग हुई है इसकी तो अभी तक कोई भी इसूस नहीं है यह मैक्सिमम 18 वाट जो मैक्सिमम आउटपुट है वह 18 वाट का देता है और अभी तक मुझे बह को इसके लिए जाना ही चाहिए सो दोस्तों ये हमने बात की यहां पे पोट्रोणिक्स एडैप्टर की और दोस्तों मैं चीज और बता दू मैंने अभी यहां पे दो एडैप्टर और और ऑरडर किये हुए specially videos बनाने के लिए तो वो अभी in transit में है 102 दिन में मेरे पास receive हो जाएगा तो इस पे भी मैं video बनाऊंगो और comparison करूँगा कि कौन सा better है और कौन value worth है तो उसके लिए आप जरूर मेरे channel को subscribe कर दीजिए क्योंकि दोस्तों आप video देख तो रहे हैं सब video देख रहे हैं लेकर आप subscribe नहीं कर रहे हैं so I request you to subscribe the channel और दबा दीजिए आप ता कोई आपको सारे notifications मिलते जाएं क्योंकि बहुत interesting videos मैं आपके लिए लाने वाला हूँ so दोस्तों यह हमारी adapter की बात थी हम बात कर लेते हैं कि हम phone को charge कैसे करेंगे तो उसके लिए जरुरत पड़ती है हमको normally cable की और cable आप जैसे कि यह adapter में दोनों port दिये हुए है तो आपके पास अगर कोई घर में normal cable रखी हुई है जो fast charging support करती है up to 18 watt आप उसको यहाँ पे लगा के अपना phone charge कर सकते हैं normally but for iPhone users उनको एक अगर fast charge करना है तो उनको एक PD charger like type C port होना चाहिए और lightning होना चाहिए तो lightning cables जो होती हैं बहुत महंगी आती है वह हमको पता है अगर MFI supported है other brand की भी वह भी महंगी होती है तो आज एक मैं उसी cable के बारे हम बात करने वाला बूम तो यह भी हमने Amazon से order किया था आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर यह हमने Apple MFI certified cable मंगाई हुई है MFI का मतलब अगर आपको पता है मैं बता दू है MFI मतलब होता है made for iPhones so these cable are certified तो दोस्तों यह basically मैं सबसे पहले स्कोर किया बॉक्स कर लेता हूं और यह आप देख सकते हैं यह मैंने Amazon basics की मंगाई हुई थी यह actually Amazon का खुद का brand है Amazon basics तो यह मुझे काफी सही cable लगी हुई सकते हैं यहां पर specifications और price वगेरा यहां पर दिये हुए हैं तो pricing आप देख सकते हैं इसमें 1900 रुपीज इसका price है और जैसा की मैं आपको बता दूँ इसमें थ्री जो टाइप्स की के बिल आती है सेम मॉडल की एक 1 feet पे available है एक 3 feet long पे available है और यह 6 feet पे तो यह जो हमारी केबल ही है हमने 6 feet वाली बंगाई हुई है जिसकी 1900 रुपीज मारपी है और यह मुझे कितनी की मिली है वो मैं आपको वीडियो के लास में बताऊंगा तो सबसे पहले हम यहां पे cable को निकाल लेते है तो यह रही बॉक्स में कुछ भी नहीं है यह एक Amazon Basics का एक कार्ड दिया हुआ है Thank you for choosing Amazon Basics to serve your mobile charging best तो यह हमारे पास एक Amazon Basics का कार्ड मिला हुआ है बाकी यह बॉक्स है और कुछ नहीं है और यह एक बहुत ही प्यारी से cable है nylon breaded आप लोग देख सकते हैं या पे आप इसको जैसे भी चाहिए वैसा मोर सकते हैं और एक यह six feet की cable है मैं पूरी खोलूँगा नहीं क्योंकि यहां पर मैस हो जाएगा six feet की cable है मतलब बहुत लंबी इतनी लंबी cable आप समझ सकते हैं तो यह बहुत बड़ा benefit है और इसको अगर आप through laptop यूज करते हैं अपना data transfer करते हैं त इसमें specs वगेरा सारे लिखे हुए अगर मैं पढ़ना चाहूं तो तो यह मुझे almost cable बहुत ही अच्छी लगी है बहुत ही सही लगी है और अगर मैं इसके pricing की बात करूं तो यह मुझे अभी इस पे एक lightning डीड चल रही थी offers में जिसमें यह मुझे almost 929 रुपीस की मिली है और मैं एक बहुत ही बिल्कुल आपको clear कर देना चाहता हूं जो apple की cable आती है जो आपको 16 1700 रुपीस के मिलेगी type C to lightning से MSC उसके मुकाबले यह cable बहुत ही अच्छी है quality में बहुत ही अच्छी है data delivery में बहुत ही अच्छी है charging में तो आप इस cable के लिए बिलकुल आग बंद करके जा सकते हैं इसकी बहुत अच्छी global rating है आप Amazon पर rating देख सकते हैं आप other YouTubers को देख सकते हैं बहुत ही अच्छी cable है मैंने भी दो तीन दिन जितने भी दिन यूज किया भी तो मुझे कोई भी issues नहीं आया है बहुत ही अच्छी performance मिली हुई है इस cable से और दोस्तों दोस्त अभी हम इस पे एक जो है सबसे में हम इसके एक charging टेस्ट करने वाले हैं और हम उसमें देखेंगे कि ये कितनी देर में चार्ज कर देता है तो दोस्तों इस पे मैं अभी मेरे पास एक 25 वाट का Samsung का Type-C adapter है तो उस पे भी हम चेक करेंगे कि ये Type-C Samsung का 25 वाट का adapter वो कितनी द चार्ज करता है तो इसके लिए आप बिल्कुल स्टेट्यून रही है सबस्क्राइब कर दीजे मेरे चैनल को और ऐसे ही मेरी वीडियो देखते रही है तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जहां पे हमने दोनों प्रोड़क्ट को अपने अन्बॉक्स किया और बताय तो ये थी हमारी आज की वीडियो इसका जो चार्जिंग टेस्ट है मैं एक जो ग्लिम्स होता है आपको 0-50% और 0-80% वह में एक शॉट वीडियो इसकी लास्में एंड में डाल दूँगा और इसकी जो कंप्लीट एक चार्जिंग टेस्ट और कंपैरिजन वीडियो है वो म लिए आप स्टेट यून रही है तो दोस्तों जैसे कि हम लोग यहां पर देख सकते हैं कि अब हमको यहां पर आदा गंटा यहां पर होने वाला है हमको तो सबसे पहले मैं यहां पर बता दूं बिल्कुल भी हीट नहीं बहुत जादा नॉर्मल ऐफोन बिल्कुल ही पता ही नहीं चलना चार्ज में लगा था या नहीं लगा था अब हम इस वह देख लेते हैं यह कितना चार्ज हुआ है तो यहां पर हम देख सकते हैं 53% आप लोग यहां पर देख सकते हैं 53% तीस मिनट में 53% यहां पर चार्ज हो गया है जीरो स्विच आफ खोला था हमने ड्रेन यहां पिल्कुल जीरो पे तो यह 53% 30 minutes में हो गया है और company claim करती है कि आप first 30 minutes में 50% charge कर सकते हैं तो यहां पे बिल्कुल ही company के claim के हिसाब से जादा ही दिया है इसने 3% So दोस्तो, thanks for watching, catch you in the next later